हेलो दोस्तों, मैं हूं Rishabh Chatterjee और आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं boAt airdopes 621 TWS के बारे में। तो वीडियो को पूरा देखिए, अच्छा लगे तो लाइक जरूर करना, चैनल पे नहीं है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन में दबा दीजिए, मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिए at the rate rcmediahouse. And अगर आप इस प्रोडक्ट को खरीदने में इंटरेस्टेड है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। ऑलराइट, तो here's the product and the packaging. तो थोड़ा सा क्लोजअप में देख लेते हैं। तो बाहर आप देखेंगे एक मतलब प्लास्टिक का सील है, तो उसको खोल लेते हैं ताकि ज़्यादा क्लियरली बॉक्स हम देख पाएंगे। उसके बाद खोलेंगे। तो I think so this is how we will open it. तो इधर थोड़ा सा गैप है, गैप पे अपना सीजर मतलब नाइफ चला के इसको निकाल लेते हैं हम। ऑल राइट, तो ये निकल गया, इसमें साइड को साइड में रख लेते हैं। तो पैकेज देख लेते हैं। Airdopes twin wireless earbud slay while you move, boAt का लोगो है, वाइट कलर है तो उसका स्टिकरिंग आप देख सकते हैं। Up to 150 hours playback with case, up to 5.5 hours playback time पर चार्ज, ठीक है। तो this is how it looks सामने का बॉक्स का। साइड में बोट लिखा है, लेफ्ट साइड में कुछ फीचर्स लिखा है जैसे power bank function, immersive sound, type C interface, I W P technology. Right side में देखेंगे तो I P X seven water and sweat shield, digital case, battery indicator, Bluetooth 5.0, smooth touch controls. नीचे वन टच वॉइस असिस्टेंट का सपोर्ट है, ठीक है, दोनों गूगल एंड सिरी। पीछे जाएंगे तो और कुछ नहीं है, बस आ, क्या क्या मिलेगा, इन बॉक्स कंटेंट्स वो लिखा है, केबल, वायर, चार्जर क्या सपोर्ट करता है, तो बस यही था। चलिए खोलते हैं। तो इसमें वन ईयर का वारंटी मिलता है दोस्तों, एंड वेरी इंपॉर्टेंट की सील आप देख लीजिए, दोनों तरफ ही सील क्लोज्ड है, so that is the main thing. फिर इसको कट कर लेते हैं हम। ओके, this cut, okay, इस तरफ से भी कट हो गया। चलिए खोलते हैं। टन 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 टन, अयो निकल जा, हाँ निकल गया है। ऑलराइट, आप देख सकते हैं ऐसे करके स्लाइडिंग मैकेनिज्म है। टंग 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 टंग, वाह निकल गया है finally. This is how the case looks, हम देख सकते हैं बैटरी केस और क्या क्या है। तो इस तरफ I think so हम ऐसे करके हाँ पुल करेंगे तो वो वाइट वेट थोड़ा है, I can feel it slightly weight है इसका। थोड़ा सा इसको साइड में रखते हैं, पहले देख लेते हैं और क्या मिलता है बॉक्स में। तो इसको निकाल लेते हैं हम, इधर हम निकालते हैं इस तरफ से।
तो इधर हमको मिलता है ear tips, extra ear tips. खोल के देख लेते हैं, सीजर से ही कट कर लेता हूँ, इजियर हो जाएगा। ओके, तो आई कैन सी कि कुछ एक्स्ट्रा बड़ा बड़ा ईयर टिप्स भी दिए। अच्छा, तो एक्स्ट्रा फिन्स भी दिया है इसमें, जो हम देखेंगे TWS में, बट ईयरबड्स तो है ही, बट एक्स्ट्रा टिप्स भी दिया है इन्होंने, तो दैट्स अ गुड थिंग। फिर और क्या है इधर, ये है हमारा केबल, टाइप सी वाला केबल, ठीक है, टाइप सी वाला केबल है बस, और कुछ नहीं है। फिर read me before you use एक स्टिकर है इधर। All right, 1 year warranty and again one more booklet. इस तरफ FAQ, अच्छा कुछ इश्यूज आ रहा है तो उसको कैसे सॉल्व करना है उसका मतलब सॉल्यूशन दिया है उन्होंने। उसके बाद ये हमारा मेन चीज जो यूजर मैनुअल, ओ क्वाइट पीछे भी है, तो यूजर मैनुअल है, स्पेसिफिकेशंस भी आपको दिखा देता हूँ मैं। दिस इज स्पेसिफिकेशंस। एंड चलिए इसको सबको साइड में रखते हैं एंड देखते हैं जो हमारा केस है, अंदर ईयरबड्स है। तो साइज कंपैरिजन आपको दिखा देता हूँ। This is the blade, blade से कंपैरिजन कर लीजिए कितना साइज आपको मिलेगा। प्रिटी स्मॉल, मतलब एक्चुअली पिक्चर में ज़्यादा बड़ा लग रहा था, उससे छोटा ही है। थोड़ा सा ओवरव्यू देख लेते हैं। बैटरी जो चार्जिंग केस है, तो इधर I think so are the ports, तो पोर्ट्स को देख लेते हैं। ओके, तो here are the ports, USB port and type C port आपको मिलेगा इधर विथ द फ्लैप। एंड खोलने के लिए इधर थोड़ा सा ग्रूव है, तो इसको खोलेंगे तो यस, ईयरबड्स एंड इंडिकेटर भी ऑन हो गया, आप देख सकते हैं। फिर खोल के आपको ईयरबड्स भी दिखा देता हूँ क्लोजअप में। तो this is how the earbuds look. आप देख सकते हो ऑलरेडी पेयरिंग का लाइट शुरू हो गया है। दीज आर द फिन्स जो एक्स्ट्रा मिला है हमको। एंड पीछे अगर आप देखेंगे तो normal earbud in ear type design है। तो दिस वाज द unboxing. और दोस्तों इधर एक प्लास्टिक रैपर है, उसको भी निकाल लेते हैं हम। तो दिस रैपर, ओके, अभी एकदम क्लियर दिख रहा है। ऑलरेडी चार्जिंग भी हो रहा है, 86% चार्ज है अभी।
तो अभी फर्स्ट टाइम कनेक्शन करते हैं, मोबाइल का ब्लूटूथ ऑन कर लेते हैं एंड केस को खोल कर, केस को खोलने से ही आई थिंक सो आप देखिए ऑलरेडी ब्लिंक कर रहा है लाइट। तो हम चेक करते हैं हमारा डिवाइसेस में airdopes 621 दिखा रहा है। तो pairing, pair very fast, okay. अब 80% बैटरी है एंड अगर हम देखें this is how the settings are and AAC का भी सपोर्ट है। तो वेरी फास्ट हो गया है सेटअप। दोस्तों वो था unboxing, उसके बाद आपको फर्स्ट टाइम पेयरिंग कैसा है वो भी दिखा दिया, एकदम सिंपल था। अभी रिव्यू के बारे में बात करते हैं तो पहले स्टार्ट करते हैं डिजाइन एंड बिल्ड क्वालिटी से दोस्तों। तो डिजाइन की बात करूं तो वेरी नाइसली फिनिश्ड, मतलब मैट फिनिश आता है एंड ओवरऑल लाइक प्रॉपर, कहीं भी no complaints, feels very nice and premium. अगर मैं earbuds की भी बात करूं तो इट्स वेरी नाइसली, मतलब जो डिजाइन बनाया है लुक्स वेरी यूनिक। अगर आप देखेंगे तो साइड में मैट फिनिश दिया है एंड ऊपर में थोड़ा सा ग्लॉसी, तो overall very nice detailed and अच्छा दिखने में लगता है। एंड दो कलर्स में अवेलेबल है, व्हाइट एंड ब्लैक। अगर आप व्हाइट वाला खरीदते हैं तो आपको ड्यूल कलर टोन मिलेगा, जैसे आप देखेंगे even case is dual colour, तो ब्लैक एंड व्हाइट कॉम्बिनेशन मिलता है which looks nice according to me. Next हम बात करते हैं कंफर्ट की, ठीक है। Comfort is one thing which I was really impressed. एक चीज आपको डाउट हो सकता है क्योंकि ये फिन टाइप डिजाइन आता है पीछे थोड़ा सा स्लाइटली, तो आपको डाउट रह सकता है कि क्या ये ठीक से बैठेगा कि थोड़ा सा दर्द हो सकता है। तो आई वुड से डेफिनेटली कोई भी दर्द नहीं होता है दोस्तों, वेरी वेरी कंफर्टेबल। एक चीज है, पहले बार पहनते समय आपको ठीक से मतलब देखना है कि प्रॉपर फिट हुआ है कि नहीं। फर्स्ट टाइम एक दो बार हो सकता है आपको लगेगा तो एक दो बार मतलब एडजस्ट करना पड़ेगा। एक बार एडजस्ट हो जाएंगे तो प्रॉपरली बैठता है, मतलब कितना भी हिला ले निकलता ही नहीं है। And that fin really helps कि फिन होने के कारण एकदम भी मूवमेंट नहीं रहता है। एंड थोड़ा देर आप पहनेंगे तो फिर फीलिंग भी चले जाता है कि कुछ आप पहने हुए हैं। तो comfort wise no issues, very nice, comfortable था। अब और एक चीज कंफर्ट के बारे में ही बात करें तो साउंड कैंसिलेशन, जो नॉइस कैंसिलेशन वो कैसा है। तो आप ये पहनेंगे ना तो कोई अगर आपको आपके साथ बात भी करेगा तो आपको सुनने में बहुत ही मतलब परेशानी होगी, क्योंकि एकदम नॉइस कैंसिल कर देता है, एकदम मतलब आप आइसोलेटेड हो जाते हैं। तो आपको मतलब क्या क्या ऐसे करके आपको मतलब बात करना पड़ेगा, क्योंकि कुछ मतलब बहुत ही कम सुनाई देता है। तो noise cancellation is really good. अब साउंड क्वालिटी के बारे में बात करते हैं which is the main thing. तो इसमें सिक्स एम एम का ड्राइवर्स आता है and let me say the bass is super bass मिलता है दोस्तों, जो थम्पिंग बेस आप बोलते हैं दैट तो दुप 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 वो जो साउंड आता है ना, मजा आ जाता है। उसके साथ ट्रेबल भी बढ़िया है, सराउंड साउंड इफेक्ट बहुत अच्छा आता है, जो छिंग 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 छिंग, वो साउंड एकदम बढ़िया आता है। And sound voice that is also good. तो ओवरऑल साउंड एक्सपीरियंस वाज मतलब वेरी नाइस। दोनों AAC एंड SBC कोडेक का सपोर्ट है and I would say SBC mode में भी बहुत बढ़िया साउंड आता है। एंड अगर आप देखेंगे AAC मोड में तो जो क्लैरिटी um, है वो डेफिनेटली ज्यादा बढ़ जाता है एंड ओवरऑल जो ट्रबल का साउंड ये सब बहुत अच्छा क्लियर हो जाता है। तो AAC मोड में बहुत ही बढ़िया है, SBC मोड में भी बढ़िया है। तो overall sound quality is very nice. Mic and call quality की बात करें तो अगेन कॉल में नो इश्यूज था दोस्तों, क्लियर आ रहा था, मुझे भी क्लियर सुनाई दे रहा था एंड जिसके साथ मैं बात कर रहा हूं उनको भी क्लियर आ रहा था। थोड़ा सा बेसी लग रहा था मुझे साउंड सुनाई देने में, but overall no issues, clarity अच्छा था। माइक की क्वालिटी की बात करूं तो mic is also very clear, no issues. मतलब मैं लाउडली बात कर रहा था अभी तो कोई डिस्टॉर्शन नहीं था। आपको माइक का सैंपल भी सुना दूंगा, but overall mic quality is very good, very nice and clear.
Hello दोस्तों, ये जो ऑडियो आप सुन रहे हैं this is via the airdopes 621 का माइक से डायरेक्टली रिकॉर्डिंग हो रहा है, तो आपको आइडिया मिल जाएगा माइक कैसा है। एंड वीडियो अगर अभी तक अच्छा लग रहा है तो एक लाइक जरूर कर देना दोस्तों, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन भी दबा ही दीजिए। Bye bye.
बैटरी की बात करते हैं। बैटरी अगर हम देखें तो इसका मेन हाईलाइट है कि 150 आवर्स तक आपको प्लेबैक टाइम मिलेगा, ठीक है, विथ केस। एंड ईयरबड की बात करें तो अप टू 5.5 आवर्स क्लेम्ड है, इससे थोड़ा कम तो मिलता है, but overall battery life is very very nice दोस्तों। 2600 mAh का ये केस है एंड ये केस की मेन चीज जो हाईलाइट है कि आप इसको पावर बैंक की तरह भी यूज कर सकते हैं, ठीक है। कैसे पावर बैंक की तरह यूज करेंगे तो इधर सामने आपको पोर्ट मिलेगा यूएसबी वाला, नॉर्मल यूएसबी, तो आप अपना मोबाइल का तो चार्जर का केबल इधर लगा के चार्ज कर सकते हैं, प्लस टाइप सी चार्जिंग मिलता है। तो ओवरऑल वेरी नाइस। ऑल्सो ये फ्लैप के बारे में बात करूं तो अगेन फील्स नाइस क्वालिटी, ऐसा नहीं लगता है कि बस थोड़ा मतलब पुल करेंगे तो टूट ही जाएगा। तो ओवरऑल वेरी नाइस, बैटरी में कोई भी इश्यूज नहीं है। ऑल्सो इस बार नया चीज जो है वो है कि आपको एक इंडिकेटर मिलता है, ठीक है, जो आप बताएगा कि कितना चार्ज, अभी जैसे 30% चार्ज है तो दैट मतलब इजी हो जाता है कि जब भी आपका चार्ज कम है तो ऑलरेडी पता चल जाता है कि अच्छा अभी आप चार्ज करना पड़ेगा। तो overall battery life very nice. अभी कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स के बारे में बात करें तो आपको I P X seven certification मिल जाता है, तो वाटर एंड स्वेट रेजिस्टेंट हो गया।
फिर IWP टेक्नोलॉजी मिलता है, मतलब जब भी आप केस खोलेंगे तो पेयरिंग ऑटोमेटिकली हो जाएगा। तो फर्स्ट टाइम पेयरिंग तो आपको दिखाया था, वेरी इजी था। एंड जब भी आप मतलब केस खोलेंगे तो इंस्टेंट पेयर हो जाता है, नो इश्यूज देयर। रेंज के बारे में बात करूं तो ब्लूटूथ 5.0 का सपोर्ट है, तो नो इश्यूज, क्लियर था, कभी भी कोई ब्रेकिंग ऐसा नहीं था, तो range was decent enough for a Bluetooth 5.0। अभी टच कंट्रोल्स, इसमें टच कंट्रोल्स मिलता है, आप देख सकते हैं इधर नॉर्मल बड़ा एरिया है टच कंट्रोल्स का, नो इश्यूज एंड ठीक से काम करता है। एंड बहुत बड़ा एरिया है तो आप बस इधर कहीं भी प्रेस करेंगे तो काम करता है, तो नो इश्यूज। वॉइस असिस्टेंट का भी सपोर्ट है, तो ओवरऑल टच कंट्रोल में भी कोई इशू नहीं। लेटेंसी के बारे में बात करूं तो दोस्तों इसमें कोई भी लेटेंसी का, कोई लो लेटेंसी का कोई टेक्नोलॉजी यूज नहीं किया है, तो डिले तो है दोस्तों, मतलब अगर आप गेमिंग करेंगे तो आपको डिले लगेगा। अगर आप मूवीज या कुछ भी वीडियोस देखेंगे यूट्यूब पे तो कोई भी डिले लगेगा नहीं, नॉर्मल आप सुन सकते हैं। सॉन्ग में भी प्रॉपर चलता है, बट अगर आप मतलब गेमिंग करेंगे तो थोड़ा सा तो डिले है, तो लेटेंसी आपको मिलेगा इसमें। प्राइस की बात करें तो प्राइस है टू ट्रिपल नाइन दोस्तों, अभी लिमिटेड टाइम डील चल रहा है एंड टू ट्रिपल नाइन का मिल रहा है। एंड इस प्राइस में क्या आपको खरीदना चाहिए कि नहीं, तो इट्स वेरी वेरी मतलब नाइस प्रोडक्ट दोस्तों, नंबर वन। तो इसका डिजाइन बहुत ही मतलब नाइस एंड यूनिक टाइप लगा, क्योंकि थोड़ा सा अलग दिखने में है ये जो कॉम्बिनेशन ब्लैक एंड व्हाइट का है। साउंड क्वालिटी बहुत बढ़िया है, बैटरी लाइफ तो इतना ज्यादा है कि आई डोंट थिंक अगर आप लाइट या मीडियम यूज करते हैं तो आपको नेक्स्ट कब चार्ज करना पड़ेगा आपको याद भी नहीं रहेगा। एंड अगर आप बहुत हैवी यूजर है तो भी मतलब बहुत दिन आराम से चल जाएगा ये। तो overall very nice product and definitely you can go for it अगर आप नया टी डब्ल्यू एस सर्च कर रहे थे, ये around three thousand rupees price segment में। प्रोडक्ट लिंक डिस्क्रिप्शन में रहेगा अगर आप इंटरेस्टेड है खरीदने में। वीडियो अगर इन्फॉर्मेटिव लगा तो एक लाइक जरूर कर देना दोस्तों, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन भी दबा दीजिए। मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिए at the rate rcmediahouse। आज के लिए इतना था दोस्तों, फिर से अगले वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए bye bye and stay safe.